आज की कविता है the hope, आशा। इस कविता की विषय वस्तु है आशा। इस कविता में कवि सहित विभिन्न लोगों ने आशा को अलग अलग तरीके से परिभाषित किया है। पशु, पक्षी, मनुष्य, जानवर, प्रकृति सभी आशा पर निर्भर हैं। आशा ही है जो जीवन को गति प्रदान करती है और जीवन को आगे बढ़ाती है। तो शुरू करते हैं। पहला स्टेंजा है, Hope is given different names. Some call it expectation, others term it future relevance, some others think it a measure of benefication. आशा को विभिन्न नाम दिए गए हैं। कुछ लोग इसे उम्मीद कहते हैं, कुछ लोग इसे भविष्य की प्रासंगिकता कहते हैं, कुछ इसे उपकार का एक तरीका समझते हैं। दूसरा स्टेंजा है, To me, hope is the creation of soul that makes us feel pleasuresome and live with enthusiasm and glow. In the past, we have survived on hope. आशा मेरे लिए आत्मा का सृजन है, रचना है, जो हमें आनंददायक अनुभूति कराती है और यह आशा उत्साह है, चमक के साथ उछलती है, मतलब और भी ज़्यादा मजबूत होती जाती है। अतीत में हम आशा पर ही जीवित रहे हैं। कवि को आशा इतनी अद्भुत वस्तु लगती है, प्रतीत होती है, वह इसे आत्मा का सृजन कहता है। वह कहता है कि इससे हमें खुशी मिलती है, उत्साह और प्रसन्नता धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं। दूसरे शब्दों में हम समझ सकते हैं, जब हम उत्साही होते हैं, प्रसन्न होते हैं, हमारी आशा और भी मजबूत हो जाती है। वह हमारे जीवन का स्रोत रही है, इसलिए अतीत में हम आशा पर जीवित रहे हैं। तीसरा स्टेंजा है, We surmise of future because of hope. Hope kills negativity inside and fills us with calm and quiet. हम भविष्य के विषय में केवल अंदाज़ा आशा के कारण ही लगा पाते हैं। आशा हमारे अंदर की नकारात्मकता को नष्ट करती है, हमें शांति व सौम्यता से भर देती है। आशा के कारण ही हम भविष्य के लिए सकारात्मक रहते हैं, क्योंकि हमारे अंदर की नकारात्मकता को आशा नष्ट कर देती है। जब हम किसी चीज़ पर पूरा आशान्वित होकर सोचते हैं तो हमें उस चीज़ से शांति का अनुभव होने लगता है। नेक्स्ट है, Hope makes the bird fly in search of food.
for young ones and material to build their homes. यह आशा ही है जो पशु पक्षियों को अपने नन्हे बच्चों के लिए भोजन की तलाश में, यानी दाना पानी की तलाश में, उनके घोंसले बनाने के लिए घास फूस की तलाश में उड़ाती हैं। कवि कहता है आशा के कारण ही पक्षी अपने बच्चों के लिए भोजन की खोज में तथा अपना घर बनाने के लिए यानी घोंसला बनाने के लिए तिनकों की तलाश में आशा के कारण ही इधर उधर उड़ते रहते हैं। नेक्स्ट है It is the hope that makes a bird stay on branch and bloom. Tree lose their leaves with the hope that one day it will be laden with green hues. आशा ही है जो एक कली को वृक्ष की शाखा पर बने रहने के लिए और फिर फूल के रूप में खिलने के लिए हौसला अफजाई करती है, हौसला बढ़ाती है, यानी प्रेरित करती रहती है, मोटिवेशन देती है। वृक्ष इस आशा के साथ अपनी पत्तियों को गिराता है कि वह एक दिन वापस हरी भरी पत्तियों से सराबोर हो जाएगा, लदा होगा। कवि के अनुसार आशा के कारण ही कोई कली वृक्ष पर यानी उसकी शाखा पर टिकी रहती है। उसे उम्मीद रहती है कि वह किसी न किसी दिन फूल में बदल जाएगी और पेड़ भी इसी उम्मीद में अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं कि किसी न किसी दिन उनके हरी पत्तियाँ वापस आ जाएगी। देखिए स्पेलिंग्स हैं। बड यानी होती है young shoot of plant, एक कली। ब्लूम यानी होता है ब्लोजम, खिलना। लेडेंड का मतलब होता है लोडेड, लदा होना। ह्यू यानी होता है कलर या रंग। सरमाइज का मतलब होता है अंदाज़ा लगाना। लीप का मतलब होता है जंप, उछलना। एंथुजियाज्म का मतलब होता है जील, उत्साह, उमंग। बेनिफिकेशन यानी होती है अ गुड कोज, एक अच्छा कारण, जिसे हम उपकार भी समझते हैं। विलियम शेक्सपियर ने बहुत ही अच्छी लाइन कही है, We know what we are but know not what we may be.